हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम BEd द्वितीय वर्ष इतिहास शिक्षण के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 11। दोस्तों, यहाँ पर पढ़ने से पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आपका फर्स्ट पेपर शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियाँ और फोर्थ पेपर जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा, ये दोनों ही पेपर के यूपीएच आपके पूरे कंप्लीट हो गए हैं, जिसके लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। और साथ ही आपका ये इतिहास शिक्षण, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन इसमें। कक्षा 8 के इतिहास पाठ्यक्रम के आधारभूत तत्वों का उल्लेख कीजिए। ये आपके 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें कक्षा 8 के इतिहास पाठ्यक्रम के आधारभूत तत्व क्या है इसके विषय में बताना है। तो चलिए उत्तर देखते हैं। पाठ्यक्रम के आधारभूत तत्व। शिक्षण की प्रक्रिया का संपादन शिक्षक द्वारा किया जाता है। शिक्षक अपनी क्रियाओं का नियोजन कक्षा शिक्षण के लिए करता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें, शिक्षण की प्रक्रिया एक शिक्षक के माध्यम से ही संपन्न की जाती है और शिक्षक अपने पाठ का नियोजन कक्षा में आने से पूर्व ही करता है। कहने का तात्पर्य यह है कि वो किस तरह से नियोजित ढंग से अपने कक्षा में शिक्षण कार्य करेगा, क्या-क्या टॉपिक उसको पढ़ाने हैं और किन चीज़ों को उसे ज़्यादा अच्छे ढंग से एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, कहाँ पर लगता है उसे कि छात्र यहाँ पर कंफ्यूज होंगे। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एक तरह से अधिगम किस तरह से हो, इसके लिए शिक्षण अपने नियोजन में शिक्षण कार्यों को किस तरह से पूरा करे, एक तरह से प्रभावशाली शिक्षण हो, इन सब बातों का ध्यान रखता है। अब हम देखते हैं यहाँ पर शिक्षक अपनी क्रियाओं का नियोजन कक्षा शिक्षण के लिए करता है। उसके तीन तत्व प्रमुख हैं, उद्देश्य, पाठ्यवस्तु एवं शिक्षण विधियाँ। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें नियोजन कक्षा शिक्षण के लिए शिक्षक तीन तत्व प्रमुख रूप से ध्यान रखता है, जिसमें उद्देश्य, जो भी शिक्षण कार्य करेगा उसका उद्देश्य क्या होगा, और पाठ्य वस्तु क्या है, और साथ ही उसमें कौन सी शिक्षण विधि यूज की जा रही है, उसमें कौन सी शिक्षण विधि का वो यूज करेगा। तो पाठ्य वस्तु एवं शिक्षण विधियों का नियोजन उद्देश्यों की दृष्टि से किया जाता है। तो जो भी शिक्षण उद्देश्य होंगे उसी के आधार पर ही शिक्षण विधियों का यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, और पाठ्य वस्तु, इन सब चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। एक पाठ्य वस्तु से कई उद्देश्य प्राप्त किए जा सकते हैं, परंतु अधिगम अवसर एवं विशिष्ट उद्देश्य हेतु विशिष्ट अधिगम परिस्थितियों का नियोजन किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि एक पाठ्य वस्तु से कोई, यहाँ पर हम बात करें तो एक ही पाठ्य वस्तु से कई उद्देश्य प्राप्त किए जा सकते हैं, किंतु अधिगम अवसर एवं विशिष्ट उद्देश्य हेतु विशिष्ट अधिगम परिस्थितियों का नियोजन किया जाता है। शिक्षण तथा अधिगम क्रियाएँ पाठ्यक्रम के ही प्रमुख तत्व माने जाते हैं। शिक्षण और अधिगम क्रियाएँ ये किसके प्रमुख तत्व माने जाते हैं? पाठ्यक्रम के, क्योंकि पाठ्यक्रम के ही आधार पर शिक्षण कार्य किया जाता है और अधिगम क्रियाएँ जो भी करवाई जाती हैं शिक्षक के माध्यम से, ये सारी चीज़ें उसके अंतर्गत आती हैं। तो जो भी पाठ्यक्रम होता है उसी के आधार पर ही शिक्षक शिक्षण कार्य करता है। इस प्रकार पाठ्यक्रम के चार मूल तत्व पाए जाते हैं जो निम्न हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, जो भी शिक्षक अधिगम क्रियाएँ करवाता है, जो भी शिक्षक शिक्षण कार्य करता है, वो पाठ्यक्रम के अंतर्गत ही करता है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि पाठ्यक्रम के चार मूल तत्व पाए जाते हैं जो निम्नलिखित हैं। इसमें देखिए, उद्देश्य, पाठ्य वस्तु, मूल्यांकन और शिक्षण विधियाँ। तो इसमें पाठ्यक्रम के चार मूल तत्व कौन-कौन दिए हैं? एक साइड है आपका पाठ्य वस्तु, दूसरी साइड है आपका मूल्यांकन, अप में है उद्देश्य, डाउन में है शिक्षण विधियाँ। तो ये चारों तत्व ही पाठ्यक्रम को पूर्ण बनाते हैं एक तरह से। तो शिक्षण उद्देश्य के विषय में हम देखते हैं, पाठ्य वस्तु, शिक्षण विधियों तथा परीक्षणों का नियोजन उद्देश्यों की दृष्टि से किया जाता है। अधिगम परिस्थितियों में स्वयं से इन्हें प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों शिक्षण उद्देश्य क्या है? जो भी पाठ्य वस्तु होती है उसमें शिक्षण विधियों और परीक्षणों का नियोजन और उद्देश्य की दृष्टि से किया जाता है। तो उद्देश्य क्या है? जो भी शिक्षण उद्देश्य है वो पाठ्य वस्तु के हिसाब से ही निर्धारित होता है और उसमें शिक्षण विधि और परीक्षणों और नियोजन के माध्यम से ही सब कुछ यहाँ पर शिक्षण उद्देश्य के माध्यम से पूरा होता है और अधिगम परिस्थितियों में स्वयं से इन्हें प्राप्त करते हैं। अधिगम परिस्थितियों में कहने का तात्पर्य यह है कि जब एक शिक्षक शिक्षण कार्य करता है तो वो पाठ्यक्रम के आधार पर करता है, लेकिन उसमें पाठ्यक्रम के आधार पर जो पाठ्य वस्तु है उसमें कौन सी शिक्षण विधि प्रयोग करे जिससे कि शिक्षण उद्देश्य पूरा हो, इस बात का हमेशा एक शिक्षक ध्यान रखता है। और इसके लिए वो भी जो भी शिक्षण विधि यूज करता है उसके माध्यम से अधिगम परिस्थितियों का निर्माण होता है, जो कि उस अधिगम परिस्थितियों के माध्यम से ही एक जो छात्र होते हैं वो अपने अधिगम को पूर्ण करते हैं, जिससे कि शिक्षण उद्देश्य की प्राप्ति होती है। क्लियर? अब हम चलते हैं टू पॉइंट पर, पाठ्य वस्तु। पाठ्य वस्तु का स्वरूप अधिक व्यापक होता है, अधिगम परिस्थितियां उसके स्वरूप को सुनिश्चित करती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें जो भी अधिगम परिस्थितियाँ, चूँकि एक शिक्षक जो कि अगर बात करें तो वो कहीं ना कहीं मनोवैज्ञानिक तरीके से कह सकते हैं, क्योंकि एक शिक्षक को ये भली भांति पता होता है कि उसका छात्र किस लेवल का है, उसी लेवल के हिसाब से वो पाठ्य वस्तु को पढ़ाता है। और साथ ही पाठ्य वस्तु में भी ये सारी चीज़ें अंकित होती हैं कि छात्र के आयु वर्ग के अनुसार ही उसकी शिक्षा दी जाती है। तो यहाँ पर हम बात करें पाठ्य वस्तु की, तो पाठ्य वस्तु में जो स्वरूप होता है वो अधिक व्यापक होता है, लेकिन उसको सरलतम रूप में किस तरह से शिक्षण कार्य के माध्यम से छात्रों को अधिगम कराया जाए जिससे कि वो अपने शिक्षण उद्देश्यों को प्राप्त कर सकें, और एक तरह से एक अधिगम परिस्थितियाँ उत्पन्न की जाती हैं जिसके माध्यम से छात्र अधिगम आसानी से कर लेते हैं और उनके व्यवहार में परिवर्तन भी होता है। नंबर थ्री पॉइंट पर हम देखें शिक्षण विधियाँ। यहाँ पर हम देखें उपर्युक्त शब्द शिक्षण विधियों का चयन उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु किया जाता है और शिक्षण विधियों का संबंध पाठ्य वस्तु से होता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें शिक्षण विधियों का चयन शिक्षण के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए किया जाता है, क्योंकि अलग-अलग विषय के अलग-अलग शिक्षण उद्देश्य हो सकते हैं। तो उससे पाठ्य वस्तु में कैसे शिक्षण उद्देश्यों को प्राप्त किया जाए उसके लिए अलग-अलग विधियों का प्रयोग किया जाता है। शिक्षण अभियोग अधिगम परिस्थितियों को उत्पन्न करती है। तो जो शिक्षण विधियाँ होती हैं वो अधिगम परिस्थितियों को उत्पन्न करती हैं, क्योंकि अलग-अलग शिक्षण विधि के माध्यम से अलग-अलग टॉपिक, अलग-अलग विषय को पढ़ाया जाता है। एक ही विषय वस्तु को कह सकते हैं, एक ही पाठ्य वस्तु को अलग-अलग शिक्षण विधियों के माध्यम से पढ़ाया जाता है। तो एक शिक्षक के ऊपर ये डिपेंड करता है कि वो किस तरह के शिक्षण विधियों का प्रयोग कर रहा है कि जिससे वो अपने छात्रों को बहुत ही आसानी से सरलतम रूप में बता सके, अधिगम करा सके, जिससे छात्रों में अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन किए जाएं जो पाठ्य वस्तु के स्वरूप को निश्चित करते हैं। तो दोस्तों एक तरह से जो पाठ्य वस्तु है उसके उसके उस शिक्षण उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए एक शिक्षक अपने शिक्षण शिक्षण कार्य में कौन सी शिक्षण विधि का प्रयोग कर रहा है जिससे कि उसके शिक्षण उद्देश्यों को एक तरह से उसका जो शिक्षण उद्देश्य है कि किस तरह से अपने छात्रों का सरलतम भाषा में, सरलतम रूप में अधिगम कराया जाए तो वो पूर्ण हो। अब हम देखते हैं नंबर फोर पॉइंट पर है मूल्यांकन। परीक्षा द्वारा पाठ्य वस्तु या शिक्षण विधियों की उपादेयता के संबंध में जानकारी होती है जो पाठ्यवस्तु के स्वरूप को सुनिश्चित करती है। तो दोस्तों, मूल्यांकन किसी भी परीक्षा द्वारा पाठ्यवस्तु या शिक्षण विधियों की जो उपादेयता के संबंध में जानकारी मिलती है। तो जो मूल्यांकन होता है, मूल्यांकन के माध्यम से ये पता चलता है कि जो भी शिक्षण उद्देश्य थे, जो भी यहाँ पर हम देखें शिक्षण विधियों का प्रयोग किया गया, जो भी पाठ्य वस्तु थी वो कहाँ तक प्रभावित सिद्ध हुई एक छात्र के लिए मूल्यांकन के माध्यम से ही पता चलता है। और जो पाठ्य वस्तु के स्वरूप को एक तरह से निश्चित करती है, जो भी पाठ्य वस्तु का स्वरूप था जिसमें शिक्षक ने शिक्षण कार्य किया, छात्रों ने अधिगम किया, लेकिन उसका रिजल्ट क्या हुआ एक तरह से वो मूल्यांकन के माध्यम से ही पता चलता है। तो एक तरह से उसका जो फल है, उसका जो परिणाम है, वो मूल्यांकन ही देता है कि एक छात्र के माध्यम से अधिगम कार्य कितना हुआ, एक शिक्षक के माध्यम से शिक्षण के उद्देश्य कितने पूरे हुए। तो दोस्तों, इस तरह से हमने देखा कि इतिहास पाठ्यक्रम के आधारभूत तत्व में हमने चार पॉइंट देखा, जिसमें क्या थे, उद्देश्य थे, जिसको हम कहेंगे शिक्षण उद्देश्य, और पाठ्य वस्तु, शिक्षण विधियां और मूल्यांकन। तो ये रटने वाली चीज़ नहीं है दोस्तों, अगर आप एक बार समझ गए हैं तो ये चीज़ें आप आसानी से कर ले जाएंगे कि पाठ्यक्रम होता है आपका, पाठ्यक्रम के अंतर्गत चार मूल तत्व आते हैं, जिसमें उद्देश्य आता है, पाठ्य वस्तु आती है, मूल्यांकन आता है और शिक्षण विधियां आती हैं। तो किसी भी पाठ्यक्रम के चार मूल तत्व होते हैं, जिनमें से आपके ये चारों ही पाठ्यक्रम के जो भी उद्देश्य होते हैं, एक तरह से जो पाठ्यक्रम के माध्यम से एक छात्र के मानसिक विकास, शारीरिक और एक तरह से हम कह सकते हैं जो भी उसके सर्वांगीण विकास की बात होती है, पाठ्यक्रम के माध्यम से ही परिपूर्ण हो पाता है, क्योंकि पाठ्यक्रम के माध्यम से वो हर चीज़ों को, अपने आप को हर हर वस्तु से, हर व्यक्ति से अटैच कर पाता है। एक तरह से वो एक तरह से अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करता है। तो आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहते हैं कि टेलीग्राम चैनल पर भी आपको BEdClasses के नाम से ये सारे लिंक वहाँ पर अवेलेबल हैं, तो आपको जहाँ भी सूटेबल लगे आप वहाँ से स्टडी करिए। कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइए कि हमारा ये प्रयास आपके लिए कितना सहायक है, क्योंकि आपके कमेंट का हमेशा इंतज़ार रहता और आपके कमेंट के माध्यम से ही हमें हमारे कार्यों के बारे में एक तरह से कह सकते हैं फीडबैक, जो फीडबैक आपका मिलता हमें उससे एक तरह से हम भी प्रोत्साहित होते हैं। तो आशा करती हूँ कि आप हमारी बात को समझ रहे होंगे और इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए और अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद।